कि आपको सब्सक्राइब करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी SSO ID में लोगिन करना है उसके बाद में आपको यहाँ SIPF Old or New दिखाए देंगे तो आपको New पे क्लिक करना है यदि यह option आपको नहीं दिखाए देता है यहाँ पे तो आप यहाँ पे Other Active Apps इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इन सभी एपस में आप उसको ढूंड लें यहाँ आपको ढूंड कर उस पर इस पर क्लिक करना है और आगे बढ़ना है इस पर क्लिक करने के बाद में आपको नेक्स स्क्रीन पे जो है यहाँ पे अपडेट इवेग जिस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ SI इस पर क्लिक करें यहाँ पर जो आप फाइल सिलेक्ट करेंगे PDF फाइल वो आपकी यहाँ पर देख लें कि कितने MB यह जैसे 10 MB से आपको बड़ी नहीं होनी चाहिए वो फाइल 10 MB से छोटी फाइल होनी चाहिए अब आप यहाँ पर SI का कौन सा डोकुमेंट जो है उस फाइल को और फिर उसके बाद में आके बढ़ेंगे जैसे कि यह मेरी फाइल जो है SI BMR record तो इस पर मैं क्लिक करूंगा क्लिक करने के बाद नीचे जो यह open इस पर क्लिक करें तो यह फाइल जो है सेलेक्ट हो जाएगी अब आपको यहाँ पर इस फाइल को जो है सेव पर क्लिक करके आप इस जो अप्लोड की है अपने फाइल इस फाइल को आप देख भी सकते हैं आपके द्वारा अप्लोड की हुई फाइल को आप आसाने से यहाँ देख सकते हैं कि आपने जो अप्लोड की है फाइल वो सही से की है या नहीं की है इस परकार से आप अपना जो ह SI की जो पास्बुक है उसको आप अपलोड कर सकते हैं